जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel Imtiyaz classes पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लेखपाल भर्ती और VDO की भर्ती में अंतर क्या होता है। लेखपाल की भर्ती और VDO की भर्ती के अंतर में हम ये जानेंगे कि इसमें कौन-कौन से काम होते हैं, लेखपाल का काम क्या-क्या होता है, VDO का काम क्या-क्या होता है, लेखपाल की salary VDO की salary में अंतर क्या है, Promotion क्या है, और जिसका आप सबसे ज़्यादा सवाल पूछते हैं upri income, उसके बारे में भी अंत में हम बात ज़रूर करेंगे। तो ये वीडियो उन सभी लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है जो लोग हाल ही में लेखपाल के एग्जाम में पास हो चुके हैं और VDO की तैयारी भी कर रहे हैं, जिनका लेखपाल, लेखपाल में भी नाम आ गया है या और VDO का री एग्जाम में भी उनका नाम आ सकता है। तो उन दोनों को किसी, उन लोगों को, ऐसे लोगों को इन दोनों ही जॉब में किसी एक को चुनना होगा तो उनके लिए बड़ी समस्या हो सकती है कि लेखपाल के वैकेंसी को चुने या VDO की वैकेंसी को चुने। तो आज के इस वीडियो के बाद आपका ये डाउट खत्म होने वाला है, क्योंकि आज मैं बहुत ही कम शब्दों में इस बात को क्लियर करने वाला हूं कि आपको कौन सी जॉब चुननी चाहिए। तो बिना देरी किए जल्दी से आइए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी बात समझ में आ सके और कमेंट में आपको कुछ भी पूछना ना पड़े। फिर भी कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला हुआ है, आप जब चाहें जहां चाहें जैसा चाहें पूछ सकते हैं। और मैं जानते हैं कि मैं सभी का जवाब देता हूं, कोई भी ऐसा कमेंट नहीं जिसका जवाब ना दे पाता हूं। शायद ही किसी का छूटता हो तो मैं उसको टेलीग्राम पर जरूर आंसर करता हूं, तो आप चाहें तो टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो देखिए, आज हम बात करने वाले हैं लेखपाल और ग्राम विकास अधिकारी VDO या वीपीओ, विलेज पंचायत ऑफिसर जो होता है उसके बारे में। तो लेखपाल और ग्राम विकास अधिकारी में बुनियादी जो अंतर है वो क्या होता है, वो मैंने आपको ऑर्डर वाइज लिख रखा है। छह पॉइंट है सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण जिन पर आपको समझना चाहिए और अच्छे से समझेंगे ना तो आपको हर एक चीज समझ में आ जाएगी। इसलिए वीडियो स्किप मत करिएगा, क्विट मत करिएगा, पूरा जरूर देखिएगा, ज्यादा लंबा वीडियो नहीं होने वाला, आपको पूरी बात एक ही वीडियो में समझ में आ जाएगी। सबसे पहले अगर हम बात करें लेखपाल चुने या ग्राम विकास अधिकारी चुने, सबसे पहले आपका सवाल ये होता है कि सर हमें लेखपाल चुनना चाहिए या VDO चुनना चाहिए। ये डिपेंड करता है आप पर। जी हाँ, आप पर ही डिपेंड करता है। कैसे? अगर आप आगे की पढ़ाई, फर्दर स्टडीज लिखा है ना मैंने, टिक है और यहाँ पर रॉन्ग है, मतलब अगर आप फर्दर स्टडीज में यकीन रखते हैं कि आप ये चाहते हैं लेखपाल जो सी लेवल की जॉब है उसको कर लेने के बाद या VDO की कर लेने के बाद मैं आगे भी पढ़ाई कर पाऊँ या कर पाऊंगा कि नहीं कर पाऊंगा, तो ये क्वेश्चन आप पर ही डिपेंड करता है। अगर आप आगे की पढ़ाई करना चाहते हैं तो आपके लिए बेहतर है कि भाई आप लेखपाल चुनें। और अगर आप आगे की पढ़ाई नहीं कर सकते हैं या नहीं करना चाहते हैं, आप संतुष्ट हैं इसमें, तो आप VDO की जॉब को चुनें। उम्मीद समझ में आ गई होगी बात। अभी सेकंड पॉइंट में और भी बात आपको समझ में आने वाली है। सेकंड पॉइंट क्या है, देखिए सेकंड पॉइंट है समय, और सेकंड पॉइंट है यहाँ पर आ, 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 जो है, अब मतलब सवाल ये है बच्चों का कि VDO और लेखपाल में कितना समय जॉब मांगती है आपकी। देखिए अगर बात करें तो ये जो VDO है वो ऑफ जो है ये लेखपाल जो है ऑफिस टाइम के लिए, ऑफिस टाइम का मतलब आप तो समझते हैं फिर लगभग वही नौ से लेकर पाँच बजे के आसपास ऑफिस टाइम है, जो जो नॉर्मल ऑफिस टाइम रहता है, है ना, या दस बजे से लेकर पाँच बजे टाइम टाइम रहता है यहाँ पर, ठीक है। लेकिन बात करें अगर VDO की, तो इसमें आपको कभी भी बुलाया जा सकता है। इवन कुछ में तो ऐसी भी कंडीशन रहती है कि रात में भी आपको जाना पड़ सकता है। तो इसका मतलब ये हो गया कि ये जो एक जॉब है इसमें अक्सर ही आपको ज़्यादा काम पड़ता है। तो अब यहाँ से पहले वाले का जवाब और क्लियर हो जाता है कि ये बताइए कि अगर हमको फर्दर स्टडीज करनी है तो लेखपाल चुनूं या VDO चुनूं। तो साफ सी बात आप यहाँ पर आपको पता चल गई कि आप लेखपाल ही चुनिए, चूंकि यहाँ पर ऑफिस टाइम है, एक सीमित समय के अंदर आपको जो है आप अपना छुट्टी मिल जाती है। लेकिन VDO में क्या रहता है, चूंकि गाँव काम ही VDO का है, ग्राम विकास अधिकारी है, गाँव का काम है, आ, इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी रहती है जो गांव से ताल्लुक रहती है, गांव का ही काम करना पड़ता है, प्रधान के साथ टच बनाकर रखना होता है, उसके साथ दौरा भी करना पड़ता है। तो ये नहीं कहा जा सकता कब आपको कॉल आ जाए, कब आपका मैसेज आ जाए कि आपको गांव का दौरा करना पड़े या गांव में ही रहना पड़ जाए। इसलिए जो फर्दर स्टडीज़ के क्वेश्चंस आते हैं उसके लिए VDO कतई रिकमेंड नहीं की जा सकती कि आप आगे बढ़कर यहाँ पर जॉब कर सकते हैं। मतलब आप अगर आप पीसीएस लेवल की तैयारी कर रहे हैं या किसी और अदर जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये जॉब नहीं है, VDO सिर्फ लेखपाल है। अब हम बात करेंगे Promotion की। देखिए सबसे बड़ी चीज़ है Promotion की। जिसी किसी भी सरकारी नौकरी को जब हम पाते हैं तो उसमें कहाँ कहाँ तक हम Promotion पा सकते हैं, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन आपका रहता है। तो देखिए अगर आप लेखपाल बनते हैं तो आपकी Promotion क्या-क्या हो सकती है। देखिए आपकी Promotion हो सकती है लेखपाल के बाद कानूनगो, कानूनगो के बाद नायब तहसील तहसीलदार, फिर आप तहसीलदार बन सकते हैं, उसके बाद आप बन सकते हैं एसडीएम। बहुत ही हैंडसम जॉब है एसडीएम, लेकिन इसके लिए तो बहुत ही पापड़ बेलने पड़ेंगे, बहुत इंतज़ार करना पड़ेगा। अगर आपकी जॉब लेखपाल में लगती है तो आप एसडीएम तक पहुंच सकते हैं। हालांकि एसडीएम बनना आसान नहीं है, बहुत मुश्किल है, चूंकि इसके लिए जो प्रॉब्लम ये है कि आपको बहुत हल्की उम्र में लेखपाल बनना होगा। मतलब वही करीब 18 से 20 साल की उम्र में अगर आप लेखपाल बन जाते हैं तो आप तहसीलदार तक तो बन पहुंच सकते हैं। एसडीएम पहुंचने में बहुत मुश्किल है भाई, लेकिन कुछ लोग शायद पहुंच भी जाएं। कुछ का एग्जाम्पल ऐसा आया है कि वो एसडीएम तक बन गए हैं लेखपाल में, लेकिन उनके लिए चाहिए कि वो Promotion जल्दी जल्दी मिले, उनका सर्टिफिकेट अच्छा हो, कैरेक्टर सर्टिफिकेट अच्छा हो।
करीब पाँच से सात साल लेखपाल के लिए, फिर उसके ऊपर आपको दस साल के आसपास लेखपाल के लिए, फिर पाँच से सात साल कानून को, इस तरह आपका Promotion होता रहेगा। जो लेट जॉब पा रहे हैं तो उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा कि वो तहसीलदार तक भी पहुँच पाए। फिर लक अलग बात है। अब बात करते हैं VDO की। VDO में Promotion कैसे होता है? VDO की जॉब पर सेलेक्ट होते हैं, फिर एडीओ तक पहुँचते हैं, फिर जेबीडीओ तक पहुँचते हैं, फिर बीडीओ तक पहुँचते हैं। जिस तरह एसडीएम बनना यहाँ पर भी बहुत मुश्किल है, उसी तरह यहाँ पर भी बीडीओ बन पाना बहुत मुश्किल है। वही प्रॉब्लम है कि अगर आप हल्की उम्र में सेलेक्ट होते हैं, 18 से 20 साल की एज में अगर आप VDO बन जाते हैं तो फिर ये मान के चलिए कि आपका VDO बनना आसान हो जाता है। लेकिन अगर आप इस एज में सिलेक्शन नहीं पा पाते हैं, लेट हो जाता है, 25, 28, 30 तक बनते हैं, तो फिर ये कहना पाना थोड़ा मुश्किल है कि आप VDO तक पहुँच पाएंगे। अब देखिए हम बात करने वाले हैं चौथे पॉइंट पर, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है आपकी। आप पूछते हैं कि salary पैकेज दोनों में क्या difference रहता है। तो अगर हम बात करें salary पैकेज पर, दोनों की salary जो होती है वो दोनों salary पैकेज 2000 ग्रेड पे पर है। दोनों ही यहाँ पर 2000 ग्रेड पे पर है। 2000 ग्रेड पे की salary बनती है। अच्छा, जो कि अगर आप भत्ते की बात करें तो 28% से बढ़कर इकतीस और चौंतीस परसेंट तक हो गया, तो थोड़ी सी salary इनकी इंक्रीज हो चुकी है। उसके बावजूद थोड़ा गैप आ रहा है salary में। देखेंगे आप आ, करीब यहाँ पर salary आपको मिल रही है, अगर बात करें लेखपाल की तो 28 से तीस हज़ार के बीच में, जबकि इसी तरह अगर आप VDO की जॉब में देखेंगे आपको salary इन हैंड मिल रही है लगभग तीस से इकतीस हज़ार। इन हैंड का मतलब कट पिट कर salary बन रही है जो करीब जाकर पैंतीस हज़ार के आसपास। अभी हम बात करते हैं पांचवें पॉइंट पर। पांचवा पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है वर्कलोड पर। कितना वर्कलोड होता है इन दोनों में से किसी जॉब पर। बेहतर काम है लेखपाल में या VDO में, ज़्यादा वर्क है लेखपाल में या ज़्यादा वर्क है VDO में, देखते हैं। देखिए जब बात करें लेखपाल की तो लेखपाल में आपको क्या काम करना पड़ता है, खसरा, खतौनी, इन सभी का काम करना पड़ता है। ऑफिस का काम ज़्यादा है, ये ज़मीन के नपाई का काम भी है, देख रेख का है, चकबंदी कराना है, पशुओं की गणना करना है, ये सब काम लेखपाल के मातहत होता है। जो उसके बाद कहीं कहीं पर देखा जाता है कि जब इलेक्शन आते हैं तो लेखपाल का काम इलेक्शन की जो है देख रेख भी कराना होता है, मीटिंग्स पर भी ध्यान रखता है, ये बहुत सारी चीज़ें होती हैं। बात करें अगर VDO की, VDO का काम इससे ज़्यादा बढ़ जाता है क्योंकि गांव का काम है। अगर बात करें गांव के जितने भी काम है, जितनी भी योजनाएं हैं, सभी योजनाओं के लिए पैसे को कलेक्ट कराना, जो सरकार का पैसा आता है उसको ज़मीन तक पहुंचाना, प्रधान के साथ मिलकर कैश कराना, ये सारी बातें VDO के रहते हैं। चूंकि इसको सचिव भी कहते हैं, ग्राम सचिव इसका काम है। इसको आप कम लफ्जों में समझे तो अपने गांव का ये डीएम भी होता है। इसका काम क्या है, राशन कार्ड बनवाना, पेंशन योजनाएं तैयार कराना, वृद्धा पेंशन योजनाएं, किसी भी तरह की पेंशन योजनाएं, सरकारी आवास, है ना, और इस तरह के काम, जैसे प्रधान की मदद से ये सभी चीज़ों की हेल्प कराता है और पैसों का कलेक्ट कराकर और उन सभी योजनाओं में जो है अप्लाई भी करवाता है। तो इस तरह आप देखेंगे कि VDO के काम में बहुत ज़्यादा मेहनत पड़ जाती है कभी-कभी, इसीलिए इसमें टाइम ज़्यादा लग जाता है। ठीक, तो ये VDO के काम हो गए। अब आपका जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, वो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है कि भाई इसमें upri income कितनी होती है। तो कोई भी अच्छा टीचर आपको कभी ये सलाह नहीं देगा कि आप upri income के लिए किसी भी जॉब को चाहें, क्योंकि ये करप्शन के मोड में आता है और करप्शन जो लोग करते हैं कहीं ना कहीं उनका प्रॉब्लम ये आ सकता है, उनका कैरेक्टर सर्टिफिकेट जा सकता है अगर आप पकड़े गए तो। इसलिए कभी भी करप्शन ना करें और ख़ास तौर पर VDO में रहकर भी या किसी भी जॉब में रहकर, VDO में अगर रहते हैं तो देखिए ये जॉब गांव की है, गांव में खेती किसानी करने वाले मजबूर मजदूर हैं, गरीब लोग हैं, उनसे आपका जो है रिश्ता बनता है, तो उनको आप करप्ट कर कर या उनसे करप्शन कर कर क्या मिलेगा आपको। तो मैं तो कतई सलाह बिल्कुल नहीं दूंगा कि आप जो है करें, इस तरह की सोच भी रखें। फिर भी आप जानना चाहें तो ये मान के चलिए कि लेखपाल की वैकेंसी में upri income की कमाई कम है या है, बहुत कम है, लेकिन अगर बात करें अगर VDO की तो VDO में बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि गांव की जितनी भी योजना है उसका हैंड सीधा VDO के हाथ में ही रहता है पैसों का। लेकिन फिर भी अंडरलाइन कर दूं मैं, कतई भी इसको Promotion ना दे, कतई भी बढ़ोतरी ना दे, ये बहुत ही ख़राब चीज़ है। आप करप्शन के चक्कर में अंदर भी हो सकते हैं। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट difference आज आपने जाना और कम शब्दों में ही उम्मीद है ये VDO आपको समझ में आया होगा और आपने अपने लिए बेहतर जॉब चुन भी ली होगी कि आपको VDO में जाना है कि लेखपाल में जाना है। VDO का भी एग्जाम होने वाला है और लेखपाल का हो गया है, अब आपका डीवी लगा हुआ है। बेहतर चॉइस आपकी है कि आपको क्या करना है। चलिए मिलते हैं कल एक नए VDO में, तब तक के लिए जय हिंद।